नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे 24 four hour ph metry या Impedance metry के बारे में। दोनों टेस्ट लगभग सेम ही हैं। इसमें हम 24 फोर आवर्स तक एक पतले से कैथेटर को नोज से डालते हैं और पेशेंट के अंदर उसे इंसर्ट किया जाता है नापने के लिए कि 24 घंटे में पेशेंट को कितना रिफ्लक्स हुआ। जब पेशेंट डॉक्टर के पास आते हैं तो वो बताते हैं कि हमें रिफ्लक्स की प्रॉब्लम है, लेकिन इसे जज करने के लिए जो सबसे अच्छा टेस्ट है वो यही है कि हम 24 घंटे तक इसे मॉनिटर करें कि 24 घंटे में कितनी बार रिफ्लक्स हुआ, उसका pH कितना था, यानी कि वो कितना एसिडिक था या बेसिक था, और कितने टाइम तक वो रहा, और क्या वो नॉर्मल पॉपुलेशन से बहुत ज़्यादा है या लगभग उतना ही है। जी आर डी या हाइटस हर्निया या लैक्स एलियस के लिए बहुत सारे टेस्ट हैं। एंडोस्कोपी में हम देखते हैं कि क्या इसका जो वाल्व है वो सही है या नहीं और हाइटस हर्निया प्रेजेंट है या नहीं, लेकिन उस टाइम में हमें रिफ्लक्स का आइडिया नहीं लगता क्योंकि रिफ्लक्स जो है वो बीच बीच में होता है, हर टाइम में नहीं होता। इसलिए जानना ज़रूरी है कि 24 आवर्स में हम रिफ्लक्स को प्रॉपरली स्टडी करें। इम्पीडेंस का मतलब है कि सिर्फ एसिडिक pH के अलावा अल्कलाइन pH भी ये सेंस कर लेगा और ये 24 hour pH metry से ज़्यादा सेंसिटिव टेस्ट है, लेकिन थोड़ा महंगा टेस्ट। टेस्ट कैसे किया जाता है? एक बहुत पतला सा कैथेटर हम पेशेंट के नोज़ के ज़रिए उसके पेट के अंदर इंसर्ट करते हैं और उसके इसोफेजियल गैस्ट्रिक जंक्शन के पास रख देते हैं ताकि जब भी रिफ्लक्स हो उसमें कैप्चर हो जाए। कैथेटर को एक छोटे सी मशीन के साथ अटैच किया जाता है और वो मशीन पेशेंट के साथ एक बेल्ट के साथ बांध दी जाती है ताकि 24 घंटे वो आराम से अपना नॉर्मल एक्टिविटी कर फिर सके। जो नॉर्मली डाइट लेते हैं वो सब डाइट लें और हम इसकी मॉनिटरिंग करते रहें। मशीन के अंदर कुछ बटन्स रहते हैं जो कि हम पेशेंट को बताते हैं कि इस बटन को प्रेस करना है अगर आपको रिफ्लक्स फील होता है, इस बटन को प्रेस करना है अगर आपके पेट में पेन होता है। जो भी और सिम्टम्स हैं वो हम सभी पेशेंट को बटन्स के साथ मैप करके बताते हैं और जब जब वो सिम्टम आएगा पेशेंट उन रिस्पेक्टिव बटन्स को दबाएगा और हम बाद में स्टडी में देखेंगे कि जिस टाइम में वो सिम्टम्स आए वाकई उस टाइम में रिफ्लक्स हुआ था या नहीं, और वो सिम्टम्स रिफ्लक्स की वजह से हैं या किसी और कारण से। इसके अलावा मशीन में ये भी रिकॉर्ड किया जाता है कि पेशेंट कितना टाइम अपराइट था, यानी कि वो चल फिर रहा था या बैठा हुआ था, और कितना टाइम वो सो रहे थे, ताकि हम मैप कर पाएँ कि बैठते उठते रिफ्लक्स ज़्यादा है या लेटने के बाद रिफ्लक्स बढ़ता है। पेशेंट ये भी एंटर करते हैं कि वो डाइट कब ले रहे हैं ताकि हम डाइट के रिलेशन में भी रिफ्लक्स को मॉनिटर करें। 24 आवर्स तक पेशेंट अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज़ करते हैं, नॉर्मल जैसे खाना ही खाते हैं, जैसे कि रूटीन लाइफ जी रहे हैं। हॉस्पिटल में भी रह सकते हैं या उन्हें घर भी भेजा जा सकता है ताकि अपनी नॉर्मल रूटीन लाइफ में वो वापस चले जाएँ and then they come back after 24 hours. उसके बाद ये सारा डेटा एनालाइज किया जाता है। इसे एक सॉफ्टवेयर में डाल के हम सारा डेटा एनालाइज करते हैं और देखते हैं कि किस पैरामीटर में पेशेंट ने कैसा बिहेव किया। अलग-अलग मशीन के हिसाब से अलग-अलग रीडिंग हो सकती हैं, लेकिन कुछ नॉर्मल मैट्रिक्स हैं जैसे कि डी मिस्टर स्कोर है जो बहुत कॉमनली यूज़ किया जा सकता है। वी होप कि ये वीडियो देखकर आपको आइडिया लगा होगा कि ये टेस्ट बहुत बड़ा टेस्ट नहीं है, बहुत ईजिली आप इसे करवा सकते हैं। अगर आपको रिफ्लक्स की प्रॉब्लम है, आप सर्जरी कंसिडर कर रहे हैं, तो डेफिनेटली ये टेस्ट करवाने चाहिए ताकि आपको एक बेस लाइन आइडिया लगे कितनी प्रॉब्लम है। अगर आपको वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो kindly like, share and subscribe and we wish you a very healthy life. Thank you.